नमस्कार योडेव के चंता आज हम दो गाड़ियों के बारे में बात करेंगे जिन्नोंने तहल का तो मचाई रखा है पूरा और बवाल भी काट रखा है क्योंकि फाइव स्टार रेटिंग चाइल सेफटी और अडल सेफटी अंदर ये गाड़ी लेके आई है टाटा पंच EV के बारे में आज हम बात करने वाले हैं इस गाड़ी ने तहल का तो मचाई दिया है अब इसकी जो रेटिंग है वो बहुत ही ज़्यादा अल्टिमेट हमें देखने के लिए मिली है क्योंकि आपको पहले भी पता हो गया कि टाटा पंच जो की EV के अंदर नहीं थी उसने भी 5 स्टार रेटिंग है वो लेके आई थी और इसने हर तरीके से प्रूब करके दिखाया है कि दुबारत से इस गाड़ी के जो चीजें मतलब चेंज हुई है इसका प्लेटफॉर्म भी आपको देखने के लिए मिला है गाड़ी बहुत ही जादा सिफ्ट ही मानी जाती है और है भी एरबैक्स देख सकते ओ आप शिक्स एरबैक्स के साथ में जो गाड़ी हमें देखने के लिए मिलती है और तरीके से एंगल हो टेस्ट करके दिखाये जा रहे हैं उसके मुकाबले टाटा की गाड़ियां सबसे ज़्यादा सेफ है वो मानी जाती है अब हम करते हैं आपने देख लिए जो किस-किस तरीके से गाड़ी के क्रेश टेस्ट अब हमें दिखाए गया है अब हम बात करते हैं दूसरी गाड़ी के बारे में जो कि बहुत ज़्यादा सेफटी के साथ में आती है जो कि है नैक्सॉन तो नैक्सॉन का भी यहाँ पर इवी विरेंटा में देख़े हैं तो इवी विरेंट के अंदर भी गाड़ी की फाइव स्टार रेटिंग हमें देखने के लिए मिलें चाहे वो चायल्ड सेफटी हो चाहे वो अडल्ट सेफटी हो तो गाड़ी इतनी ज़्यादा सेफ है दम मन में खुशी होती है कि अपने इंडिया का ब्रैंड होके इतनी ज़्यादा सेफ पर अपनी सेफ्टी के उपर जो ध्यान दे रहा है तो आप देख सकते हो किस तरह से इसका जो अलग-अंगल से अलग-अलग तरीके से इसका जो क्रेश टेस्ट वो किया जा रहा है तो गड़ी No Doubt बहूत ही जादा ultimate है दोनों गाड़ियां तो इन गाड़ियों के वे थोड़ा सा डाउट था लोगों के मन में की गाड़ियां जैसे ईवी के अंदर आ दिया हैं तो क्या यह सेफ रहेंगी या नहीं रहेंगी तो उतनी ही सेफ्टी के साथ में यह गाड़ियां के टाटा बाई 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 जाहिं दोस्तों